हेलो दोस्तों आज हम आपके लेके आए हैं दो कच्छे आलू से बहुत ही टेस्टी और करारी सी नास्ते की रैस्पी तो चलिए फटा फट से सुरू करते हैं वीडियो पसंद आये तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा तो यह हमने दो कच्छे आलू को चील के और यह ले लिए हैं तो उसके बाद हमने यह ग्रेटर लिया है बारिक वाला तो इसे आलू को हम ग्रेट कर लेंगे तो इसके हमें बारिक ही लच्छे चाहिए तो इसलिए हम इसको बारिक जाली वाले ग्रेटर से ग्रेट कर रहे हैं तो यह दोनों आलों को ग्रेट कर लिया है, उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे, और पानी डाल के इसे अच्छे से धोलेंगे, ऐसे करके पूरा इस्टाज निकाल लेंगे इसका, तो ऐसे ही दो तीन साफ पानी से धोलेते हैं, तो यह धोके हमें इसे पानी में ही रख ले तो एक भावर ले लिए वरो देंगे पोह, कोई सभी हो मोटा हो बारी को तो दो कड़ वरों हम ले रहे हैं उसके बाद ऑनी डाल देंगे चप देड यह पांव फैसे नहीं एक study grandson में परपोह कर दो नहीं हुँआ । एसे करके अझाँ निए चरहे लाच neural ब agencies तो यह दो दिया है हमने, तो उसके बाद हम क्या करेंगे इसमें थोड़ा सा पानी हम ड़ा देंगे, हमने पूरा पानी इसका निकाल लिया था तो दो तीन चमज पानी डाल देंगे, और इसको हम 10 मिनिट के लिए रैश्ट पे रख देंगे, तब तक है सौफ्ट हो जाएगा तो आगे की तयारी कर लेंगे तो एक पैन रख दिया हमने गैस में और इसमें दो चमल स्टेल डाल लेंगे तेल को थोड़ा गरम होने देंगे गैस को लोग पे ही रखेंगे और उसके बाद इसमें आदी छोटी चमल जीरा डाल देंगे आदी छोटी चमर राई डाल देंगे, थोड़ा सा हींग डाल लेंगे, और दो से तीन हरी मिर्ची को हमने बारी कट कर लिया था तो उसे डाल देंगे, और ये सारी चीजों को थोड़ी देर के लिए बून लेंगे, कुछ सेकंड के लिए, गैस को बिल्कुल भी तेज नहीं क उसके बाद हम एक प्याज डाल देंगे, इसमें बारी कट करके, और प्याज को भी हलका सा भून लेंगे, तो प्याज भी हमें ज़्यादा कलर चीज निकाना है, हलका सा ही भूनेंगे, तो ऐसे ही चलाते रहेंगे कुछ सेकंड के लिए, तो ये प्याज भी आप देखे हल अलुका सा भून गया है उसके बाद हम क्या करेंगे जो आलू को हमने ग्रेट किया था तो उसका पानी हमने अच्छे से निकाल लिया है और एकदम सूखे सिल अच्छे हैं तो इनको डाल देंगे और इनको भी चलाते वे कुछ सेकंड भून लेते हैं गैस को मीडियम लोग पे कर लेंगे और उसके बाद हम इसे थोड़ी देर ऐसे भून लेंगे बड़ी ऐसा मिक्स करते वे तो ऐसे ही चलाते रहेंगे इसको तो ये आप देखे हलके से आलू भी भुन गए हैं उसके बाद हम क्या करेंगे इसमें थोड़ी मसाले डालेंगे तो नमक डालेंगे स्वात के अनुसार आदी छोटी चमच लाल मिर्ची पाउड़ा डालेंगे थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डालेंगे थोड़ी चाट मसाला डालेंगे थोड़ा सा हम इसमें ये भुना जीरा पॉडर डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पॉडर और उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे जो भी हों उसी मसाले में आप इसे बना सकते हैं तो ऐसे करके चला लेंगे इसको देड성् них lite से 2 मिनाट टक हम ऐसे पुण लेंगे बाडिया से करके तो आप चाहें तो दो मिनाट के लिए इसे लो प्लेम पे ढख कोई सकते हSir तो ज़्यादा पकाना नहीं है इसको 50% तक ही कुक करना है इसको तो इसलिए हम ऐसे ही चलाते रहेंगे और थोड़ा सा इसे बनने देंगे बढ़िया सा तो एक्दम आलू बढ़िया से फ्राय हो जाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा नास्ते में तो यह आप देखें एकदम बढ़िया सा बून के हमने आलू को तयार कर दिया है उसके बाद गैस को बन कर देंगे और आलू को ठंडा होने के लिए रख लेंगे तो आलू को हमने ठंड़ा होने के लिए रख लिया है, तो इतना हम पोहे को चेक कर लेते हैं, तो पोहे भी एकदम सौट सा हो गया है, अच्छे से भीग गया है, फूल गया है तो इसको एस से करके, उसके बाद इसमें कुछ चीजे पहले एड़ कर लेंगे, तो नमक नमक को थोड़ा सा चिली फ्लेश डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया की पतियां डाल देंगे तो उसके पाद इसे मिक्स कर लेंगे ऐसे करके बड़ी ऐसा मसलते वे और इसका एक डोब बना लेंगे तो अगर इसमें पानी की जरूत होगी तो हम गुंपते वे इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे तो ऐसे ही मसलते वे बड़ी ऐसा करके और इसका एक डोब लगा लेंगे तो यह आप देखे सौट सा डोब लगके तयार हो गया है तो उसके पाद हातों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसकी बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे और ऐसे करके दबाते वे इसे बड़ी ऐसा सेट कर लेंगे क्योंकि ये पोगा है तो थोड़ा फटेगा तो ऐसे करके और इसे दबाते वे अतेली पे इसे ऐसे चप्टा कर लेंगे जहां से फट रहा है वहां से हम इसे थोड़ी से हाथों से जोड़ लेंगे और ऐसे करके उसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है वो हम इसमें रख देंगे तो ऐसे दबाते वे एक एक चमब से हम रख रहे हैं और इसको बंद कर लेंगे ऐसे करके तो यह आप देखे एकदम आसानी से बंद हो गया है कोई भी जंजट नहीं है इसे बनाने में और उसके बाद इसे ऐसे दबाते हुए थोड़ा सा बड़ी आसा सेट कर लेंगे और ऐसे टिकी की तरह बना लेंगे तो यह आप देखे बड़ी आसा बनके तयार हो गया है तो सारे यह हम ऐसे ही बनाके तयार कर लेते हैं तो यह चार बनाके हमने तयार कर दियें तो चलते हैं इने लेके गैस की तरफ तो इदर हमने तेल गरम करने रख दिया था तो एक एक करके डाल देंगे इसमें तो आप चाहें तो पूरे डी फ्राइ भी कर सकते हैं इसको तो इसको थोड़ी देर बनने देंगे एक दम से नहीं पलटेंगे गैस को मीडियम पे कर देंगे मीडियम पे ही रखेंगे कम जादा नहीं करेंगे और थोड़ी देर के बाद इसे पलट लेंगे तो हल्का हल्का कलर इसमें आने लग गया है तो ऐसे ही करके पलट पलट के इसे बढ़ी आसा सेट लेंगे तो कभी भी हल्की फूलकी भूगो या फिर कुछ बाहर का खाने का मन करें तो आप इसे नास्ते को पांच मिनिट में बना के तयार कर सकते हैं तो यह आप देखे एकदम बढ़ी आसा करारा सा बन गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे ऐसे करके थोड़ा सा साइड में रोक लेते हैं और ऐसे ही पूरे नास्ते को हम निकाल लेते हैं तो यह आप देखे पूरा ही नास्ता बनके हमारा तयार हो गया है तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और सस्क्राइब जरूर कर दें और कमेंट में हमें जरूर बताएं कि आपको यह नास्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहां से तो एक बाद ट्राइ किजिएका थेंक यूू